नमस्ते आज हम बना रहे हैं रंगीन धोकला मैंने रंगीन धोकला बनाने के लिए फूल तो पहचा नहीं गए होंगे मैंने काफी सरा फूल सुखा के रखा था पहले से उठा के और इसमें मैं गवर्म पानी डाल ले हुआ कि इसका कलर चाहिए था मुझे इसलिए मैं ढखके दस मिनट के लिए रख लेंगे तब तक हम सूजी ले लेते हैं मैंने एक कटूरी सूजी लिया है पोने एक कटूरा दही लिया है स्वाधन उसरे नमक ले रहे हुआ और मैं इसमें अध्रक और लस्चन का पेस्ट डाल लिए आप बच्चे खाएंगे तो आप मिर्ची फूल जाएं अधा दस्विंट के बात गाड़ा होगे है थोड़ा सा सुजी फूल के मैं इसमें डाल रहे हुआ अधा चम्मा से इनो डाल रहे हुआ है यहां पर और इनो के थोड़ा सा पानी डाल के इसको भी अच्छे से हम मिला लेंगे नहीं तो इसका दाना रहे हम इसको मिला लेंगे अच्छे से और इस बरतन में में थोड़ा सा तेल डालें तेल डाल के में इसको डाल देंगे बीटर को मेरे पास एक ही साचा था तो में एक ही में बना रहे हुआ आपके पास अगर दो है तो आप दोनों कलर एक हिसंग बना सकते हो तो नों साचे में तक यह दाल के टैप कर लेंगे गरम पानी में डखके इसको 10 मिनिट पका लोंगे कि कि शूजी का यह जादा टाइम नहीं लगता है सूजी में 10 मिनिट में हो जाएगा अगर हम बेशन का बनांगे तो 15-20 मिनिट लगता है तक दूसरा कलर हम रेडी कर लेते हैं उसमें मैं चिकंदर कद्दू कस करके उसे थोड़ी सी गुर्गुर्णा पानी डाल के इसको भी हम 2 मिनिट के लिए रख लेंगे तक मैं दूसरा के लिए सूजी ले रहे हूं एक कटूरा सूजी और पेवने एक कटूरा दही वही अधा चमाज मिर्ची और अद्रका प्रेट और स्वाधन उसरे नमक और फिर वह चुकुंदर की पानी हम इसमें डाल देंगे अब अपनी हिसाब से देख लेना क्योंकि ज्यादा हमें गाड़ा पतला नहीं चाहिए इसको भी मिला कि हम 10 मिन्ट के लिए रेष्ट के लिए रख देंगे तब तक सूजी फूल जाए तब तक वह बला हम देख लजी ढूकला बन गए क्या नहीं हम हमें तुटपी के यह से डाल के देखेंगे अगर चिपक रहा है तो फिर नहीं बनाए हमेरे जूखला बनके रेडी हो गया है यह वाला हम इसको थोड़ी गरम है तो फिर भी प्लेट के ऊपर हम इसको सचारो कोने में चाकु से हम मोग करके फिर निकाल लेंगे इसको दूसरा बेटर को डालने के लिए उस पर थोड़ा सा तेल लगा लिया है और डाल लिए एक चमचीन और थोड़ा सा पानी फिर उसको भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करके इस पर डाल देंगे इसको भी थोड़ा सा टेप करके हम घरम पान में अबलत वे रख देंगे इसको भी वही दस मिन्ट रखेंगे हम जब तक यह बहन रहे हैं हम तब तक चटनी बना लते हैं इसका तड़का बना लते हैं मैं डाल लिऊंँ थोड़ी से तेल में कड़ी पत्ता और राई राई तड़कते ही थोड़ा सा में डाल लियों आप दो चार हरी मिर्ची क्योंकि हमारी बेटर में भी अध्रक मिर्ची का फ्रेश्ट है तो इसलिए मैंने मिर्ची अपने हिसाब से डाल युँ आपको कम जा क्योंकि मेरा दही थोड़ा सा खटा था तो मैं इसमें आधा ही निम्बू डाले हूँ आपको खटा ज्यादा चाहिए खटा मिठा तो आप थोड़ा ज्यादा निम्बू कम कर सकते हो तो मेरा यह बला भी बनके रेडियू हो गया अब हम इसको प्लेंट में पैलट लेंगे मेरी पास ऐसे साचा था तो मैं इसमें काट रही हूँ आप कैसे वीडियो जाने से काट सकते हो अगर मेरी वीडियो अच्छे लगे तो अब सेर करें सस्क्राइब करें और लाइक कमेंट करके बताना जरूर के कैसे बना है मेरा यह कि हमारा बन के रेडियो का का कलर सूची का ठूकला कि मैं यहां कोई फूट कलर यूज नहीं में कीया है लोग और यहां से डाल देंगे जो हमने वह बनाया चासणह मनीचा उस्हाइए भ्षट अव्यगत करें कि ठूकला झाल